Hey guys, welcome to back my channel. मैं प्रियंका। तो गाइस, आज हम बनाएँगे नारियल का खीर। तो नारियल का खीर बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है डेढ़ के जी दूध, फुल फैट दूध है। और यहाँ पे हमने लिया है कच्चा वाला नारियल, जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है। उसके लिए हमने आधा नारियल लिया था कच्चा वाला, उसको छील के कद्दूकस कर लिया है। और यहाँ पे हमने लिया है चीनी। चीनी हम लिए है एक कटोरी। और यहाँ पे कुछ हमने ड्राई फ्रूट लिया है, काजू, किशमिश, पिस्ता, मखाना। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा मिश्री लिया हुआ है। तो चलिए चलते हैं बनाने की तरफ़। तो गाइस, खीर सबको पसंद आता है, तो हमने सोचा कि चलिए नारियल का खीर बना के तैयार करते हैं और बिल्कुल आसान तरीके से बनाएँगे और बहुत जल्दी बनने वाली ये रेसिपी है। तो गाइस, चलिए बनाने की तरफ़ चलते हैं। तो हमने यहाँ पे सारा सामान रख दिया है और यहाँ पे हमने गैस पे दूध चढ़ा दिया है। दूध को पूरा अच्छे से उबलने देंगे। तो गैस, हमने फुल फैट क्रीम दूध लिया था, आप ले सकते हैं दूध। तो गाइस, यहाँ पे जैसे ही हमारा दूध बहुत अच्छे से उबल जाएगा, दूध हल्का गाढ़ापन में आने लगेगा, तो यहाँ पे हमने जो नारियल का लिया था कद्दूकस किया हुआ, वो डाल देते हैं सारा। और डालने के बाद इसको पकाएंगे पाँच से सात मिनट तक, बिल्कुल मीडियम टू हाई फ्लेम पे, ताकि जब इसे तब तक पकाएंगे गाइस जब तक हमारा नारियल हल्का सॉफ्ट ना हो जाए और दूध धीरे धीरे बहुत गाढ़ा ना हो जाए। और नारियल डालने से दूध नहीं फटता है, तो जैसे ही दूध हल्का थिक होने लगे तो आप उस समय नारियल डाल दीजिए और पका लीजिए इसे। तो ये देखिए गाइस, हमने इसमें नारियल डाल दिया है और ये हल्का हल्का इसमें उबाल भी आ रहा है, तो इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। और जैसे ही हल्का सा दूध गाढ़ा होगा तब इसमें हम डालेंगे अपना चीनी और मिश्री। हमने दो कम्बिनेशन लिया था चीनी और मिश्री का, आप चीनी सिर्फ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने मिश्री डाल दिया है और यहाँ पे डाल देते हैं चीनी। तो चीनी हमने आधा ही यूज किया है, अगर ज़्यादा मीठा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगता है, मीठा कम रहेगा तो बाद में हम चीनी यूज कर लेंगे। तो ये देखिए, हम फिर इसको अच्छे से चलाते हैं गाइस। और देखिए धीरे धीरे दूध जो है हमारा थिक होने लगा है, आप देख सकते हैं, क्योंकि नारियल डालने के बाद जो हमारा दूध है बिल्कुल थिक होने लगा है। तो इसी तरह से इसे पका लेते हैं। और गाइस, अगर आपको video मेरा पसंद आता है तो आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट रहता है कि video को लाइक करिए, शेयर करिए और PRIYANKA DCV अपने चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe करिए। तो गाइस, हमने ड्राई फ्रूट को अच्छे से चॉप कर लिया है, मखाना, पिस्ता और बादाम सबको। ये सारा ड्राई फ्रूट हम इसमें डाल देते हैं। डालने के बाद कुछ ड्राई फ्रूट ऊपर से रखेंगे गार्निशिंग के लिए। तो ये देखिए, हम सारा ड्राई फ्रूट को डाल के इसे अच्छे से चला लेते हैं। और ये हमारा जो दूध है अच्छे से उबल भी रहा है और हमारा नारियल जो है गाइस सॉफ्ट हो चुका है।
और हमारा खीर लगभग बन के तैयार हो गया है। तो ये देखिए, देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो गाइस इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे, हम इसे छोड़ेंगे नहीं। अगर आप नारियल का खीर पका रहे हैं, इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा, छोड़िएगा मत, क्योंकि दूध जो है तले में चिपक जाएगा और हमारा जो खीर है वो अच्छा नहीं लगेगा, जल जाएगा। तो इसीलिए बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा। और ये देखिएगा इस हमारा जो खीर है, नारियल का खीर बिल्कुल झटपट और आसान तरीका बन के तैयार हो गया। और खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। इसके साथ आप कुछ भी पूड़ी या सिंपल तरीके से भी खा सकते हैं। और देखिए यहाँ पे कितना थिक हो गया जब हमने खीर को नीचे उतार दिया था तो। और ऊपर से कुछ ड्राई फ्रूट डाल के इसे गार्निशिंग कर लेते हैं। और दिखने में कितना टेस्टी यम्मी लग रहा है ना गाइस, देख के ही मन कर देगा खाने के लिए। तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि नारियल का खीर किस किस को पसंद है। और video पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और PRIYANKA DCV चैनल को जरूर से जरूर subscribe करिएगा। Bye bye guys.